नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A to Z update में। आपका होस्ट दोस्त दीपक गुप्ता स्वागत करता है इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Uber driver को आप कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, और साथ ही साथ आपको पूरी डिटेल यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि ज्वाइनिंग के बाद आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने पड़ेंगे, क्या-क्या आपकी मोबाइल की सेटिंग होगी, कैसे आप अपना इंसेंटिव चेक कर सकते हैं, कैसे आप अपनी पेमेंट देख सकते हैं, साथ ही साथ आप कैसे इसको रेफ़र करके अच्छा खासा पैसा भी अर्न कर सकते हैं। ये सारी जानकारी इसी एक सिंगल वीडियो में आपके साथ रूबरू होने जा रही है। तो उम्मीद करूंगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे ताकि किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट आपके मन में ना रह जाए। तो दोस्तों जैसे ही आप Uber driver app को ओपन कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पे जो जीरो जीरो दिख रहा है वो आपकी करंट अर्निंग होती है। लेकिन फिलहाल अभी ज्वाइनिंग प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे थ्री डॉट्स मिल रहे हैं, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको आपने जिस नाम से क्लिक किया है वो शो करेगा। उसके बाद इनबॉक्स मतलब यहाँ पे जो भी नोटिफिकेशन वगैरह आएंगे वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब उसके बाद यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटीज़ वाला सेक्शन है इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे करंट इंसेंटिव जो भी प्लान चल रहा होगा वो सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रमोशन वगैरह और डेट वाइज वगैरह यहाँ पे आप उसको देख सकते हैं। फिलहाल अभी कोई भी इंसेंटिव नहीं है। अब इसके बाद वापस से आपको यहाँ देखना है अर्निंग वाले सेक्शन में। अर्निंग वाले सेक्शन में आपको दिन भर की टोटल कमाई दिख जाएगी, कितनी ट्रिप की है आपने, कितने पॉइंट आपको मिले हैं, कितना पैसा आपने कमाया, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब करना क्या है दोस्तों, इसके बाद आपको एक वॉलेट वाला सेक्शन मिलेगा। वॉलेट वाला सेक्शन सेम टू सेम है, जैसे कि आपको पता ही होगा कि जो भी ऑनलाइन आपको पेमेंट आएगी या जो भी आपको प्रमोशन का आएगा या जो भी आपको इंसेंटिव वगैरह मिलेगा वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ ऐड बैंक अकाउंट वाली प्रोसेस बता रही है, ये भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे चल के, तब तक के लिए बने रहिएगा इस वीडियो में। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे कवर करते करते अब आप आ जाएंगे अपने मेन ऑप्शन में, जिसको हम अकाउंट सेक्शन कहते हैं। जैसे ही आप अकाउंट सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आपको लिस्टेड सारी जानकारी जो है वो कंप्लीट करनी है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो गाड़ी है मैंने जिसका आरसी यहाँ पे अपलोड किया उसकी डिटेल आ गई कि बजाज प्लेटिना 110, और यहाँ पे सिर्फ मेरे को सिलेक्ट करनी है और ऐड अ व्हीकल कर देना है। तो जैसे ही करूँगा तो ये व्हीकल मेरा ऐड हो जाएगा और यहाँ पे उससे मैक वाली इन्फॉर्मेशन पूछेगा तो आप यहाँ पे उसकी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं कि ये कब का मॉडल है। तो जैसे यहाँ पे मेरा जो मॉडल है वो 2019 का है, तो सिंपली आपको यहाँ पे मैक दे देना है, या फिर आप अपने आरसी कार्ड से देख सकते हैं कि प्रॉपर डिटेल क्या भरनी है। अब इसके बाद यहाँ पे पीछे चलते हैं आपको, तो मैं आपको अब डॉक्यूमेंट्स वाले सेक्शन में लेके चलता हूँ।
जहाँ पे आपको देखना होगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके अप्रूव्ड हो गए हैं, कौन-कौन से रिजेक्ट हो गए। जैसे कि फ़िलहाल मेरा अभी जो ड्राइविंग लाइसेंस था वो डुप्लीकेट लाइसेंस था और उसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो चुकी थी, इसलिए यहाँ पे आ रहा है need your attention. It means कि ये ड्राइविंग लाइसेंस जो है मुझे वापस से री अपलोड करना पड़ेगा या फिर ई ड्राइविंग लाइसेंस, मतलब कि जो ऑनलाइन ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो मुझे यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस बैक की कॉपी करनी है, ये भी यहाँ पे आपको फिल करनी है। अब उसके बाद ये ऑप्शनल जिसमें लिखा है उसका मतलब ये है कि आप इसको चाहें तो कर सकते हैं या चाहें तो ना भी करेंगे तो आपका चल जाएगा। आधार कार्ड यहाँ पे ऑप्शनल दिख रहा है, उसके बाद बैक कॉपी दिख रही है। पुलिस क्लियरेंस या पुलिस सर्टिफिकेट जिसको हम बोलते हैं बेसिकली पुलिस वेरिफिकेशन, ये भी ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है, आप इसको भी छोड़ चाहे छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं। प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे रिव्यू में है, ये रिव्यू में इसलिए है क्योंकि एक बार आपको ऑफिस जाके ऑनलाइन ये ऑफलाइन आपको यहाँ पे रिव्यू करानी होगी, या फिर आपने जो भी अभी फ़ोटो क्लिक की है जो कि लास्ट में आएगी सेल्फी से, वो अप्रूव्ड होने वाली होगी। यहाँ पे पैन कार्ड देख रहे हैं, इसमें ग्रीन टिक लगा हुआ, मतलब पैन कार्ड मेरा अप्रूव्ड हो गया है। गाड़ी की डिटेल है जो वो अप्रूव्ड हो गई है। व्हीकल इंश्योरेंस, व्हीकल इंश्योरेंस अभी इन्होंने फ़िलहाल हाल फिलहाल ऑप्शनल रख रखा है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी जो इंश्योरेंस पॉलिसी है, यदि आपकी बाइक जो है इंश्योर्ड है, उसका इंश्योरेंस है, तो प्लीज़ उसकी कॉपी ज़रूर यहाँ पे आप अपलोड करके रखें। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस रहेगा, ये सारी डिटेल रहेगी। अब इसके बाद हम एक चीज़ और करते हैं, ये पेमेंट वाले सेक्शन में जैसे ही आप पेमेंट वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा लिंक बैंक अकाउंट का। काफ़ी सारे हमारे सब्सक्राइबर भाइयों का ये क्वेश्चन रहता है कि बैंक अकाउंट कैसे लिंक करें, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे नाम आ जाएगा जो कि आपके एज पर डॉक्यूमेंट्स में है। तो आप वही डॉक्यूमेंट के साथ जो अकाउंट नंबर लिंक है वही डिटेल आपको यहाँ पे भरनी पड़ेगी। ऐसा नहीं चलेगा कि आपका नाम कुछ और है और बैंक अकाउंट में किसी और का नाम आप दे रहे हैं, वो वहाँ पे भी आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा, आपकी आईडी जनरेट नहीं होगी। सिंपली आपको यहाँ पे चेकबॉक्स करना है। चेकबॉक्स लगाने के बाद आपको यहाँ पे चीज़ें दिख रही होंगी जैसे कि बैंक अकाउंट नंबर, उसके बाद re enter account number, IFSC code और उसके बाद जो भी आपका एड्रेस है, जो कि एड्रेस प्रूफ आधार कार्ड वगैरह अपलोड करेंगे आप, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। एक यहाँ पे कंफ्यूजन और क्रिएट होगा कि यदि आधार कार्ड आपके परमानेंट एड्रेस का है और आप किसी और दूसरे शहर में काम कर रहे हैं तो आप अपना वर्तमान पता डालिएगा, आधार कार्ड वाला एड्रेस डालने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे पोस्टल कोड डालना है और किस सिटी से आपने अप्लाई किया है उसकी डिटेल भरनी है, साथ ही साथ आपको डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे मेंशन करनी पड़ेगी। इस तरीके से आपकी जो अकाउंट डिटेल है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। अकाउंट डिटेल कंप्लीट होने के बाद टैक्स इन्फॉर्मेशन वाले सेक्शन में आपको कुछ नहीं करना, इसलिए आपको कुछ नहीं करना क्योंकि ऑलरेडी आप यहाँ पे पैन कार्ड की डिटेल जो है वो शेयर कर चुके हैं कंपनी के साथ, तो अब जो भी टैक्स इन्फॉर्मेशन होगी वो कंपनी यहाँ पे देख लेगा।
अब आपको एक और चीज़ यहाँ पे दिखा देते हैं, अबाउट में जाने की ज़रूरत नहीं है, इंश्योरेंस वाले सेक्टर में जाके आप ज़रूर देख लें कि कंपनी आपको कितना कितना इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे extra peace of mind coverage क्या मिलता है, ये सारी चीज़ें आप जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पे मिल जाएगा इंश्योरेंस कंपनी कौन सी है, टाटा एआईजी की तरफ से मिलेगी, ये आपका पॉलिसी नंबर मिलेगा। अब यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ कवरेज डिटेल कितने प्रकार से मिलेगी। कवरेज डिटेल यहाँ पे आपको तीन टाइप की मिलती है, पहला मेडिकल एक्सपेंस का, दूसरा परमानेंट डिसेबिलिटी और तीसरा डेथ के केस में। तो मेडिकल के केस में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको हॉस्पिटलाइजेशन में पीरियड टू और पीरियड थ्री, इसको मैं डिटेल से एक दिन एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन फ़िलहाल आपको मैं बता दूं कि अप टू टू लाख तक का आपको हॉस्पिटलाइजेशन मिलता है। आउट पेशेंट को पचास हज़ार रुपये तक का, मतलब कि यदि आप जैसे हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होते हैं पर घर में यदि आपको बेड रेस्ट करना पड़ता है आप इंजरी की वजह से, तो जो भी मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे, जो भी आपकी दवाइयाँ होंगी, वो सारी चीज़ों के लिए आपको कितना पचास हज़ार रुपये तक पैसा मिलेगा। और यदि आप हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं उस केस में आपका जो हॉस्पिटल का बिल है दो लाख रुपए तक कंपनी यहाँ पे बियर करेगी। अब यहाँ पे हम चलते हैं परमानेंट डिसेबिलिटी के केस में। परमानेंट डिसेबिलिटी के केस में चलिए मैं सिंपली आपको बता देता हूँ। परमानेंट डिसेबिलिटी का मतलब होता है कि कोई भी आपके शरीर का एक पार्ट काम ना करे, जैसे कि हाथ का टूट जाना, पैर का टूट जाना, पैर कट जाना, इस केस में परमानेंट आप डिसेबल माने जाते हैं और उस केस में कंपनी आपको पाँच लाख का यहाँ पे इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगी। अब चलिए हम चलते हैं डेथ इंश्योरेंस में। तो डेथ इंश्योरेंस में जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे डेथ के केस में, तो डेथ के केस में भी आपको यहाँ पे पाँच लाख रुपए का कवरेज मिलेगा, मतलब कि टोटल डिसेबिलिटी और डेथ यहाँ पे इक्वल है डेथ इंश्योरेंस। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इंश्योरेंस की डिटेल मिल जाएगी। तो अब चलिए हम यहाँ से बैक चलते हैं। बैक चलने के बाद मैं कुछ और डिटेल आपके साथ बता दूं। सिक्योरिटी और प्राइवेसी, सिक्योरिटी और प्राइवेसी के सेक्शन में आपको यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप अपनी पिन वगैरह सिक्योर कर सकते हो ताकि कोई अदर यूज़र आपकी जो है इंफॉर्मेशन लीक ना कर सके। ऐप सेटिंग के अंदर कुछ भी नहीं करना है। ऐप सेटिंग के अंदर बेसिकली आपको यहाँ पे मिल जाएगा जैसे साउंड और वॉइस का है, किस प्रकार का आपको राइड चाहिए, जैसे कि आप मल्टीपल यदि प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं तो आपको कुछ डिफरेंस चाहिए कि ये ओला की राइड आई या ये उबर की आई या ये Rapido की आई, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। नेविगेशन सेटिंग कर सकते हैं। नाइट मोड ऑटोमेटिक है, इसको ऑटोमेटिक पे ही रहने दीजिएगा, जिससे कि क्या होगा कि नाइट में आपका डार्क मोड इनेबल हो जाएगा और दिन में आपका नॉर्मल मोड रहेगा। अब यहाँ पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट में आप देख सकते हैं, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट में आप अपने किसी भी ऐसे पर्सन का नंबर रख सकते हैं जो कि इमरजेंसी के केस में आपको सपोर्ट करे या जिनसे हम कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी जाके उसको ऐड किया जा सकता है। स्पीड लिमिट है, स्पीड लिमिट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपको कैसे स्पीड लिमिट देखनी है।
स्पीड लिमिट बिलो 60 किलोमीटर, आपको 60 की स्पीड तक ही गाड़ी चलानी है। इससे ऊपर की गाड़ी यदि आप चलाते हो तो फिर आपको पेनल्टी लग जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीड लिमिट के हिसाब से आपको पेनल्टी चार्ज होगी, इसलिए प्लीज़ आप रश ड्राइविंग नहीं करें, कभी भी कोई भी चेक नहीं करना है आपको, कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिससे कि आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत हो। तो दोस्तों यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई, यहाँ पे अकाउंट सेक्शन हो गया। हेल्प वाले सेक्शन में जाके आप यहाँ पे हेल्प ले सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे आपको यहाँ पे जो पहले से डिफाइन जो आंसर हैं वही आपको मिलेंगे। कस्टमर का लाइव सपोर्ट आपको अभी फ़िलहाल नहीं मिलेगा, या हो सकता है कि कोई प्रॉब्लम हो, पर कस्टमर केयर जो है सपोर्ट लाइव यहाँ पे अभी नहीं है। आपको सिर्फ यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चन के आंसर्स मिल जाएंगे, I should have received a cancellation fee for this trip, तो यहाँ पे आपको मिलेगा, जैसे कि आप कैंसलेशन ये पढ़ सकते हैं। काफ़ी टाइम टेकिंग है, इसलिए आप चाहें तो इसको जब फ्री हों तो पूरी डिटेल आप इसको पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कुछ इस तरीके से आपके साथ मैंने उबर की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको सिंपली यहाँ पे शेयर की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं show Uber over other apps. एक सेटिंग और है, जैसे कि बाकी सारी चीज़ों में होता है कि आपका जो स्क्रीन पे डिस्प्ले होता रहता है ऊपर, उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे show Uber over other app में क्लिक करना है। जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ से उबर सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप उबर को ड्राइवर को सेलेक्ट करेंगे, allow display over other app, तो इससे क्या होगा कि यदि आपके स्क्रीन पे कोई भी ऐप चल रहा होगा उसके ऊपर यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको दिखता रहेगा उबर का, जब तक आप लॉगिन रहते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं, एक नया वर्जन आ चुका है, आप चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं या फिलहाल इसको छोड़ ही दीजिएगा। तो कुछ इस तरीके की जानकारी है। उम्मीद करता हूँ कि इससे ज़रूर आपको किसी न किसी प्रकार से कोई वैल्यू मिली होगी, कुछ सीखने को मिला होगा। इसके बावजूद यदि आपका कोई कंफ्यूजन रह जाता है, कोई डाउट रह जाता है, तो आप मुझे नीचे Instagram का लिंक मिल जाएगा, उसके ज़रिए या फिर फेसबुक पेज के ज़रिए कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम का भी यहाँ पे नीचे आपको डिटेल मिल जाएगी, आप टेलीग्राम ग्रुप के ज़रिए भी डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं, हमारी फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
ਸੱਜਣਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਦੀ, झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी, लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी, मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी, परदेसी तेनू जरा जिस्म का शौक नहीं, दिल दीवाने तेनू बेवफा का रोग नहीं।